हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है TECHVILLA में। मैं हूं आपका दोस्त एंड होस्ट टेक्निकल शशांक। इस वीडियो में मैं आपको बताना हूं फेसबुक में आप जो है 3D photo कैसे अपलोड कर सकते हैं। और दोस्तों फेसबुक में आप अगर नॉर्मल फोटोज है तो उनको 3D कैसे बना सकते हैं, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। जी हाँ दोस्तों, जैसा ये हिल रहा है, जैसे ये हो रहा है, इसी तरह से आपको भी जो है 3D photos देखने को मिलेगी। आइए देखते हैं कैसे इसको करना है। दोस्तों सबसे पहले आपको चले आना है अपने फेसबुक ऐप के अंदर में। अगर दोस्तों आपने अभी तक अपने ऐप को अपलोड जो है अपडेट नहीं किया है तो पहले जाके प्ले स्टोर से अपडेट कर लीजिए, क्योंकि हो सकता है कि आपके में ये ऑप्शन ना दिखा रहा हो। इसके बाद में दोस्तों आपको जाना है, जैसे जहाँ पे आप स्टेटस डालते हैं, अपना जो फोटोज़ अपलोड करते हैं वहाँ पे चले जाइए। उसके बाद में इस फोटो एंड वीडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। करने के बाद में दोस्तों आपको अपनी एक फ़ोटो वहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है, जो फ़ोटो आप वहाँ पे डालना चाहते हैं। तो दोस्तों यहाँ से हम एक फ़ोटो उठा लेते हैं जो मैं वहाँ डालना चाहता हूँ। सपोज़ ये फ़ोटो है दोस्तों जो मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ, जिसको मैं 3D बनाना चाहता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों ऊपर दो ऑप्शन आपको दिख रहे हैं ब्लैक में, एक एडिट और दूसरा बाजू में मेक 3D। तो मेक 3D पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप 3D पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं दोस्तों जो हमारी फ़ोटो है उसको जब आप अपने मोबाइल को यहाँ वहाँ घुमाते हैं, मतलब राइट लेफ्ट करते हैं, तो वो फ़ोटो का बैकग्राउंड जो है हिलने लगता है और बाकी फ़ोटो स्टेबल रहती है। इसी तरह से जब आप फ़ोटो को ऊपर नीचे घुमाते हैं, मतलब अपने मोबाइल को ऊपर नीचे करते हैं, तो भी वो फ़ोटो आपकी अप एंड डाउन यहाँ पे होने लगती है। तो ये जो है हमारी फ़ोटोज़ जो है 3D के फॉर्म में कन्वर्ट हो चुकी है। अब कोई भी इसको अगर अपने नॉर्मल मोबाइल में देखता है, जो दोस्त आपके देखेंगे, वो जब मोबाइल को ऊपर नीचे करेंगे तो वो आपकी फ़ोटो इसी तरह से हिलेगी, 3D form में आपको दिखेगी। तो दोस्तों ये तरीका है 3D में कन्वर्ट करने का। अगर आप इसको रिमूव 3D करना चाहते हैं तो ऊपर आपका जो ब्लैक है उसमें 3D remove पे क्लिक कर दीजिए, वो वहाँ से हट जाएगा। अगर मेक 3D पे फिर से क्लिक कर देंगे तो आपकी फ़ोटो 3D में कन्वर्ट हो जाएगी। और ये सब करने के बाद में जो स्टेटस में आप लिखना चाहते हैं उसको लिख दीजिए और बाद में आप अपनी पोस्ट पे क्लिक कर दीजिए, तो आपकी फ़ोटो जो है अपलोड हो जाएगी और 3D में कन्वर्ट होके वो पोस्ट हो जाएगी। तो ये तरीका था दोस्तों अपनी फ़ोटोज़ को अपलोड करना 3D में फेसबुक में, या फिर आप जो है फ़ोटो क्रिएट कर रहे हैं 3D में।